Hello friends, welcome to our channel. आज हम डिस्कशन करने वाले हैं roles and structural constraints of relationship in E R model. Okay, तो पिछले वाले वीडियो में हमने पूरे के पूरे कंप्लीट कर दिया था जो कंपोनेंट्स ऑफ ER model होते हैं और एलिमेंट्स ऑफ ER model होते हैं वो लॉन्ग टाइप के बारे में, और उसके अंदर कैसे शॉर्ट टाइप आते हैं, कैसे 3 मार्क 2 मार्क क्वेश्चन आते हैं, मैं आपको उसके बारे में भी बताया था। ओके, तो काफ़ी दिन हो गए वीडियो नहीं आ रहा था क्योंकि मेरा तबीयत बहुत ही ख़राब था, तो मैं मतलब दो बार तबीयत ख़राब हो गया इसी दशहरा के बाद में से और अभी तक के बीच में। ओके, तो इसलिए वीडियो नहीं आ पा रहा था। अभी ट्राई करूंगा वीडियो अपलोड करने के लिए। अभी भी तबीयत ख़राब है फिर भी बना रहा हूँ क्योंकि काफ़ी दिन हो गए वीडियो अपलोड नहीं हो रहा है ना। ओके, तो 33 नंबर, अगर मेरा साउंड मतलब टोन में थोड़ा सा दिक्कत आ रहा है तो उसको थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना। ओके, तो 33 नंबर वाला हम आगे हैं और roles and structural constraint of relationship in ER model. Relationship क्या है, ER model क्या है आपको पता है। रोल्स एंड structural constraint क्या है आपको सिर्फ ये समझना है अच्छे से। ओके, रोल्स मतलब क्या होता है, एक मतलब कुछ कायदे नियम कानून जो होते हैं उसको बोलते हैं रोल। ओके, रोल मतलब, अ, समझे, जैसे आइन कानून होते, नियम कानून होते, उसी तरह कुछ कायदे, कुछ, कुछ रोल, कुछ मतलब प्रोटोकॉल को फॉलो करके हम सारे के सारी चीज़ एग्जीक्यूट करेंगे, उसको बोलते हैं रोल। एंड structural constraint मतलब स्ट्रक्चर, एक स्ट्रक्चर के हिसाब से कैसे कंस्ट्रेंट मतलब वेरिएबल्स, मतलब प्रोग्रामिंग वेरिएबल नहीं है। ओके, कंस्ट्रेंट मतलब कुछ मतलब, जो आइन, जो प्रोटोकॉल बनेंगे, जो रूल्स बनेंगे, उसके हिसाब से कुछ आइडेंटिफिकेशन करने वाले, उसको कुछ मतलब अच्छे तरीके से ए, जो रोल हो, होंगे अच्छे, उसको अच्छे तरीके से एग्जीक्यूट करने वाले जो वेरिएबल होते हैं उसको हम बोलते हैं structural constraint. ओके, तो जैसे हम आगे पढ़ेंगे उसको हिसाब से आपको ये एक पूरे पूरे अपने आप में एक छोटा सा टॉपिक है। ओके, तो जैसे आगे पढ़ेंगे आप, आपको अच्छे से पता हो जाएगा कि रोल क्या है और structural constraint क्या है, आपको उसके बारे में पता चल जाएगा। रोल्स मतलब उसका रोल क्या है, इसी टाइप का ये जो नियम कानून बनेंगे उसका रोल क्या है। ओके, तो ये पूरे के पूरे एक हेडिंग है और उसके अंदर से क्या क्या आता है मैं आपको बताऊंगा। ओके, जैसे हम स्टार्ट करेंगे ER model के जो वो आगे जो अच्छे अच्छे पार्ट आएंगे, जैसे types of cardinality ratio one to one cardinality, ये एक हो गया, मैंने लिख के रख लिया है, आपको सिर्फ बताना है। ओके, की कंस्ट्रेंट और यूनिक कंस्ट्रेंट जो कीज होते हैं ना, simple key, primary key, composite key, तो इसके जान, इसको जानने के लिए आपको थोड़ा सा पहले से कुछ मतलब प्रीफेस जो होते हैं ना सब्जेक्ट के, तो प्रीफेस कुछ मतलब पता होना चाहिए। ओके, तो जैसे हम कुछ चीज़ पढ़ेंगे, कुछ मेन टॉपिक के बारे में पढ़ने से पहले कुछ मतलब इंट्रोडक्शन बताया जाता है उसी टाइप का। अगर वो की कंस्ट्रेंट के बारे में आपको पूरे के पूरे क्लियर होना है तो इसको थोड़ा सा अच्छे से समझना पड़ेगा, ये प्रीफेस वाली चीज़ को। ओके, ये प्रीफेस वाली चीज़ को, क्योंकि इसको रिलेट करके सारे के सारे चीज़ आते हैं। जैसे कार्डिनलिटी हो गया, कार्डिनलिटी रेशियो हो गया, उसके बारे में भी आगे देखेंगे। ओके, पहले इसका थोड़ा सा मैं बता देता हूँ कि ये क्या होता है। The main role, the main role of relationship in ER model.
Relation, main role of relationship, relationship का मेन रोल क्या होता है ER model में? Model is to define link between the entities. Two entity या काफ़ी सारे एंटिटी के बीच में जो भी लिंक होते हैं उसको डिफाइन करने के लिए कैसे लिंकिंग होके सारे के सारे रहते हैं अपने अंदर से डिपेंड होके, तो उसको डिफाइन करने के लिए relationship होता है। किधर होता है? ER model में। ER model में relationship का काम यही है कि कैसे लिंकिंग होता है टू या टू एंटिटी के बीच, बीच में या काफ़ी सारे एंटिटी के बीच में कैसे लिंकिंग होके रहता है सारा चीज़, तो उसके वो डिफाइन करने के लिए relationship होता है ER model में। ओके, ये relationship का रोल होता है। ओके, रोल मतलब उसका काम क्या होता है उसी टाइप का। Okay, relationship in ER model can be represented by diamond symbol. Relationship कैसे होता है? डायमंड सिंबल में आता है। ओके, डायमंड सिंबल में मैंने बताया था अभी पहले से भी आपको। Okay, to understand structural constraint, ये हो गया relationship के बारे में। रोल्स एंड स्ट्रक्चरल, ये हो गया पहले रोल क्या है आपको पता चल गया कि क्या उसका काम होता है। ओके, उसको बोलते हैं रोल। और स्ट्रक्चरल relationship क्या है पता हो गया। Structural, to understand structural constraint, structural constraint क्या है उसको समझने के लिए relation, structural constraint of relationship, firstly we must know about cardinality ratio. Okay, तो कार्डिनलिटी रेशियो के बारे में आपको समझना पड़ेगा। structural constraint मतलब, मतलब की कंस्ट्रेंट जो होते हैं, जो की होते हैं, सुपर की, प्राइमरी की, ओके, ऐसे टाइप के जो कीज होते हैं, तो उसको वही टाइप का कंस्ट्रेंट भी वही है कंस्ट्रेंट। ओके, ये मतलब मुंह पे आने के लिए थोड़ा सा ये और थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लगेगा, constraints. ओके, तो उसको पहले समझने के लिए हमको समझना पड़ेगा कार्डिनलिटी रेशियो क्या है। रेशियो मतलब, रेशियो मतलब आपको पता है, मैं उसके <laughs> बारे में ये कोई वर्ड मीनिंग वाला क्लास नहीं। ओके, तो कार्डिनलिटी क्या है, कार्डिनलिटी रेशियो क्या है, and participation constraint, participation constraint क्या है उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। ये दो तरह के बारे में आपको पता होना चाहिए। ओके, पहले हम इसके बारे में देखेंगे और उसके बाद participation constraints के बारे में देखेंगे। तो ये दोनों को आपको समझ आ गया तो structural constraint क्या है आपको समझ आ जाएगा। Okay, structural constraints are also called as structural properties. Properties मतलब क्या? प्रॉपर्टी मतलब, मतलब कुछ चीज का उसका काम क्या है उसको समझना। Okay, of relationship in a database management system. Okay, तो ये थोड़ा सा इंट्रोडक्शन टाइप का था कि किसको क्या बोलते हैं और structural constraint को समझने के लिए हमको क्या-क्या समझना चाहिए, थोड़ा सा इंट्रोडक्टरी हिसाब से था। ओके, ये थोड़ा छोटा सा थ्योरी है, आपको अच्छे से पढ़ लेना है। ओके, अगर नोट करना हो तो कर सकते हो, नहीं तो मैं ये नोट आपको पीडीएफ बना के भी दे दूंगा। ओके, तो देखते हैं cardinality and cardinality ratio of relationship. ये हमने देखा था ना कार्डिनलिटी रेशियो, तो कार्डिनलिटी रेशियो देखने से पहले फिर समझना पड़ेगा क्या कार्डिनलिटी क्या है। ओके, ऐसे ही ब्रांचिंग होके सारा का सारा चीज रहता है, तो उसके हिसाब से आपको पढ़ना पड़ेगा अच्छे से। dbms के इसी पार्ट से मतलब इससे बाद में जो भी पढ़ेंगे उस पे आपको अपना दिमाग ही लगाना पड़ेगा। ओके, अच्छे से समझना पड़ेगा तो ही आप कर सकते हो, क्वेश्चन लिख सकते हो। ओके, ओके, देखो तबीयत खराब है ना, थोड़ा सा गला बैठ रहा है तो मैं पानी पी कर फिर से बोल रहा हूँ। ओके, तो आवाज़ तेज़ नहीं, मतलब जोर से नहीं बोल सकता, आपको थोड़ा सा वॉल्यूम बढ़ा के देख लेना वीडियो। ओके, तो कार्डिनलिटी क्या है उसके बारे में देखेंगे। The number of entities in one entity set, entities ये लिखा है T I E S. Okay, the number of entities in one entity set, एक एंटिटी सेट क्या होता है आपको पता है। तो number of entities in one entity set, एक एंटिटी सेट में नंबर ऑफ एंटिटीज होते हैं which can be associated with the number of entities of other entity set via relationship set is called as cardinality. थोड़ा सा समझाना पड़ेगा, मैं एक छोटा सा पेपर लेता हूँ रफ में। ये आप देखिए, इधर देखिए। ओके, ये वाले पेपर में मैं आपको समझाता हूँ। ये मान लो एक एंटिटी सेट हो गया, ये एक एंटिटी सेट हो गया, तो इधर सारे के सारे सारे के सारे उसका एलिमेंट है। ओके, इधर भी एलिमेंट है, ये ए हो गया, ये बी हो गया। ओके, मैं समझा रहा हूँ आपको, इधर से अच्छे से समझना है। ओके, हम इधर डेफिनेशन क्या देखते हैं, the number of entities in one entity set, एक मान लो एंटिटी सेट है, एक एंटिटी है, number of entities in one entity, number of entities माने मतलब ये सारे के सारे entities. Okay, one entity set can be associated with the number of entities of other entity set. इधर से एक एंटिटी, मतलब इधर से एक एलिमेंट इधर से एक एलिमेंट पे एसोसिएट होगा, इधर से एक एलिमेंट इधर से एक पे एसोसिएट होगा, इधर से एक इधर से एसोसिएट होगा, इधर से इधर तक एसोसिएट होगा, इधर से इधर तक। तो ऐसे करके इधर से सारे के सारे एंटिटी सेट इधर के सारे के सारे एंटिटी सेट से एलिमेंट से एसोसिएट होके लिंकिंग होके रहेंगे, मतलब अपने आप में ही कुछ रिलेशन बना के रहेंगे। Okay, entity set via relationship, relationship बना के रहेंगे। Set is called as cardinality. तो कितने नंबर ऑफ एंटिटी, एंटिटी कितने number of entity entity set से ये कितने दूसरे वाले एंटिटी सेट के कितने नंबर ऑफ एंटिटी को मतलब रिलेशन बना के अपन लिंकिंग करके रहे हैं। ये एन नंबर हो गया, ये भी एन नंबर हो गया, या ये दो हो गया, ये एक हो टू हो गया, ऐसे ही दो एक नंबर हो गया, तो उसको बोलते हैं कार्डिनलिटी। कार्डिनलिटी मतलब समझ गए। ओके, आगे हम अच्छे से समझ समझ सकते हैं, मतलब एग्जाम्पल जब आएगा ना आपको पता चल जाएगा खुद पे ही। ओके, ये हो गया डेफिनेशन होगा कार्डिनलिटी का। ये मैंने रफ में एग्जाम्पल देखा था क्योंकि मैं ये वाला नोट कचरा नहीं करना चाहता। ओके, आपको पीडीएफ बना के दूंगा। कार्डिनलिटी के बारे में पढ़ लिए, अभी देखेंगे कार्डिनलिटी रेशियो क्या होते हैं। Okay, cardinality ratio tells us that how many times the entity of an entity set participate in a relationship. Cardinality ratio tells us that how many times, कितनी बार, कितनी बार the entity of an entity set, ये एक एंटिटी सेट हो गया तो इस इधर से एक एंटिटी कितनी बार पार्टिसिपेट करता है relationship में, किसके साथ रिलेशन बनाना है उसको छोड़ दो, कितनी बार पार्टिसिपेट करता है, ये एक बार किया, ये एक बार किया, अगर ये इधर से करता, ये इधर से करता तो ये दो बार किया, इसी टाइप का। Entity set participate in a relationship कितनी बार। Okay, there are four types of cardinality ratio in binary relationship.
बाइनरी मतलब दो, ओके, दो मतलब टू, मतलब ये वाला है बाइनरी रिलेशनशिप वन टू, ओके, ये टू एंटिटी सेट आता है तो इसलिए इसको बोलते हैं बाइनरी। ये पूरे के पूरे फुल होल सेट को बोलते हैं बाइनरी बाइनरी रिलेशनशिप। ओके, तो बाइनरी रिलेशनशिप में कितने टाइप के होते हैं? फोर टाइप्स के कार्डिनलिटी रेशियो होते हैं। कार्डिनलिटी समझ आ गया, कितना एंटिटी एक एंटिटी सेट से कितने एंटिटी रिलेशन में पार्टिसिपेट करते हैं उसको बोलते हैं cardinality, cardinality ratio. Okay, cardinality ratio उसको बोलते हैं। कार्डिनलिटी क्या है? कार्डिनलिटी है एक एंटिटी से दूसरे एंटिटी में जितना भी एंटिटी मतलब पार्टिसिपेट करते हैं, और कार्डिनलिटी होता है कितना एंटिटी पार्टिसिपेट करते हैं। कार्डिनलिटी रेशियो क्या है? एक एंटिटी सेट से एक एंटिटी कितनी बार पार्टिसिपेट करता है। ओके, ये दोनों के मतलब थोड़ा सा डिफरेंस है इसमें, आपको इस, इस, इसके बारे में समझना पड़ेगा। ओके, तो पहले नंबर पे क्या था? One two one, one two one. Okay, दूसरा है one two one to many, और तीसरा है मैनी टू वन। अगर इधर से मैनी हो गया, इधर से एक में हो गया तो मैनी टू वन, और मैनी टू वन मतलब काफ़ी सारे से काफ़ी सारे रिलेट होकर रहेंगे। ओके, ये चारों के बारे में हम डेफिनेशन जो एक दो लाइन का जो डेफिनेशन होता है, एक डायग्राम होता है, उसके बारे में आगे वाले वीडियो में देखेंगे। ओके, मैं इसके बारे में लिख चुका हूँ, आपको उसके बारे में बताऊंगा। ओके, काफ़ी सारी चीज़ें मैं लिख चुका हूँ नोट पे, पर मेरा तबीयत खराब था तो मैं एक भी वीडियो मतलब अच्छे से कुछ भी नहीं बना पा रहा था। ओके, तो देखो मेरा मतलब <laughs> अभी भी थोड़ा सा मतलब सांस थोड़ा सा अजीब सा आवाज़ आ रहा होगा। ओके, देखते हैं कब तक तबीयत ठीक होता है तो, तो मैं बनाऊंगा सारा का सारा वीडियो और आपको अच्छे से अपलोड करके दूंगा और, और नोट भी अपलोड कर दूंगा। ओके, आपको पढ़ने में आसानी होगी। तो अभी हम ख़त्म कर लिए क्या, roles and structural constraint of relationship ER model. इसका जो प्रीफेस होता है, बेस चीज़ होता है, कार्डिनलिटी क्या है, कार्डिनलिटी रेशियो क्या है, और आगे है how many cardinality ratio exist. Okay, four types होते हैं। और उसके बाद participation constraints क्या है रिलेशनशिप में, ओके, उसके बारे में पढ़ेंगे और एक एग्जाम्पल देखेंगे। उसके बाद मेन चीज़ आएगा, हमेशा की तरह जो एग्जाम्पल मतलब एग्जाम में इंपॉर्टेंट होता है की एंड कॉन्स्टेंट। एक लॉन्ग क्वेश्चन है, एक शॉर्ट नोट है, इसमें सारे के सारे क्वेश्चन अपने आप में ही बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ओके, तो इसको हम उसका जो बैकबोन, बैकबोन मतलब उसका जो प्रीफेस वाली चीज़ है, उसको इंट्रोडक्शन वाली चीज़ है, उसको पहले ख़त्म करेंगे, उसके बाद में ये हम देखेंगे। ओके, तो अगर आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि अगर आप डायरेक्ट ये वाला रैंडम चीज़ देख रहे हो यूट्यूब पे आके तो पूरे के पूरे प्लेलिस्ट को भी थोड़ा सा ओवरऑल ही देख लो, अगर आपको अच्छा लगे तो वो प्लेलिस्ट को एक्सेस कर लेना। Okay, thank you.